नमस्कार दोस्तों, Fantasy Sports Professor के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे fantasy tips and best Dream11 combination for Everton versus Manchester United. Carabao Cup का ये क्वार्टर फाइनल 24 दिसंबर को रात में डेढ़ बजे से है। जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, ये दोनों टीम्स प्रीमियर लीग की है। Manchester United टेबल में थर्ड पोजीशन पर, एवर्टन फोर्थ पोजीशन पर। दोनों टीम्स अगर आप देखोगे तो 26 पॉइंट पर टाइड है। यूनाइटेड एक गेम कम खेली है फॉर श्योर, बट फिलहाल गोल डिफरेंस पे ये आगे है थर्ड पोजीशन पर। दोनों टीम्स की अगर आप लास्ट छह गेम्स की परफॉर्मेंस देखोगे तो United has not lost a single game while Everton has lost one game. काफी तगड़ा गेम होगा ये दोस्तों, काफी नेक टू नेक गेम होगा। ये दोनों टीम्स काफी रिसेंट में मिली थी, जहां Manchester United ने एवर्टन को थ्री वन से हराया था। बट याद रहे दोस्तों, ये सेम Manchester United है जो इस गेम में फाइव नील भी हार सकती है। सो काफ़ी अन रिलायबल मैं नहीं कहूँगा इनको, काफ़ी इनकंसिस्टेंट कहूँगा मैं, because काफ़ी you never know which team will turn up on a particular day. उम्मीद आप ज़रूर रखोगे कि ये बड़ा क्लब है, नाम बड़ा है, कोच फिलहाल तो ठीक कर रहा है, प्लेयर्स भी काफ़ी सही कर रहे हैं, and United should come out on tops. But अगर आप हमें पूछोगे तो रीसेंट फॉर्म पे we will back Everton to do well in this game. Why? Everton is coming on the back of three big victories. Chelsea को वन नील हराया, लेस्टर को टू नील हराया और आर्सेनल को भी टू वन हराया। हाँ जी दोस्तों, हम अभी भी मानते हैं कि आर्सेनल एक बड़ा क्लब है, थोड़ा सा मुश्किल दौर से गुजर रहा है, बट क्लब खराब नहीं है। ये तीन बड़ी विक्ट्री आई हैं फॉर एवर्टन एंड मोमेंटम उनके साथ है, फॉर्म उनके साथ है, होम गेम है, कार्लो एंचेलोटी है। I doubt there is anything that can go wrong with them. हाँ, ये जरूर हो सकता है कि if they have an off day then United might come out uh, as winners, but we believe that given the current busy schedule, Manchester United or rather uh, Ole uh, will be tempted to make some changes. हो सकता है कि रोटेशन uh, के चक्कर में कुछ नए प्लेयर्स को खिलाएं, जिसके कारण यूनाइटेड थोड़ा सा वीक दिख सकती है। United has done decently well in at least the last five games. Leipzig के अगेंस्ट चैंपियंस लीग में हारे थे थ्री टू। जैसे मैं आपको बता रहा था इनकंसिस्टेंसी, ये वही टीम है दोस्तों जो वो कहते हैं ना, अंधेरी रात के बाद हर सुबह होती है, वैसे ही ये खराब परफॉर्मेंस करके अचानक से बहुत उम्दा परफॉर्मेंस दे देंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है। बट वही मज़ेदार शाम को काली रात बनाने में भी इन्हें दस मिनट से ज़्यादा नहीं लगेगा। आपको याद होगा कैसे टॉटनम के अगेंस्ट बेइज्जती हुई थी, आपको याद होगा कि किस तरीके से ये टीम सडनली शट आउट हो सकती है और भयंकर परफॉर्मेंस देने से दस मिनट दूर होती है। इसीलिए इस पर्टिकुलर गेम में हम बैक करेंगे Everton to win, but please याद रखिएगा थोड़ी सी रिस्की अफेयर होगी। We will wait for the final lineups to come out which will give us more clarity कि किस तरीके से टीम सेटअप हो रही है और यूनाइटेड का किस तरीके का चांस है इस पर्टिकुलर गेम में जीतने का या हारने का।
In the current scenario हमें ये लग रहा है कि यूनाइटेड रोटेट कर सकती है और इसीलिए हम एवर्टन को फेवरेट्स मानते हुए आगे बढ़ेंगे। की स्टैट्स की बात करें तो एवर्टन पिछले नौ गेम्स लीग कप में केवल दो में हारा है, जबकि Manchester United अपने लास्ट नौ लीग कप गेम्स में से छह में जीता है और इनफैक्ट तीन में क्लीन शीट भी रखी है। याद रहे दोस्तों, यूनाइटेड के लिए ये एक सुनहरा मौका है कि first time since 2008 back to back seasons में ये सेमीफाइनल में पहुँचे लीग कप के। ओले सोल्शायर के पास वैसे तो ज़्यादा कुछ ये है नहीं दिखाने के लिए in terms of trophies. He would really want to sort of make this count and which is why somewhere हमें लगता है कि शायद इतनी रोटेशन ना करें। बट याद रहे दोस्तों, प्रीमियर लीग बहुत बहुत ऊपर वाली टूर्नामेंट है, वहाँ पे अपनी पोजीशन सिक्योर करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा versus you know fielding your entire squad in the league cup. तो इसी के चलते शायद चेंजेस एक्सपेक्टेड हो सकते हैं। दोनों टीम्स की लास्ट सिक्स गेम्स देखो अगर आप हेड टू हेड में, तो United has won three, Everton has won एक एंड दो गेम्स ड्रॉ हुई हैं। दोस्तों ऐसे ही और इंटरेस्टिंग स्टैट्स और Analysis के लिए आप हमारा TELEGRAM Channel ज्वाइन करना मत भूलिएगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। काफ़ी अच्छा चैनल है दोस्तों, वहाँ पे आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी और फ्री है, अ, तो it is easy for you to refer. हम हमेशा इंकरेज करते हैं कि आप हमारी Analysis और, और हमारे वीडियो प्रीव्यू और जो हम लिखते हैं चैनल पे, उससे आप केवल अपनी पढ़ाई में यूज़ करें, टीम्स ना कॉपी करें। सो प्लीज़ उसको ध्यान में रखिएगा। और यदि आपको लगता है कि ये सही है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एक्सपेक्ट इलेवन की बात करें तो from Everton perspective Calvert Lewin ऊपर की तरफ रहेंगे, रिचार्लिसन, सिगर्डसन और Bernard will support them from midfield. Bernard की जगह पे इवोबी शायद स्टार्ट कर सकते हैं। मिडफील्ड में Davis Doucoure definitely will start. United की बात करें तो यहाँ पे is where the question comes, right. तो जो अभी हमें जो पता लग रहा है, जितना भी हम पढ़ पा रहे हैं, उससे Van de Beek and Greenwood will start along with Rashford and Cavani ऊपर की तरफ अटैक में। बट ये पॉसिबल हो सकता है, और एटलीस्ट हमारा अजम्पशन ये होगा जब हम इस गेम की टीम बनाएंगे कि both Bruno Fernandes and Mata will start in this particular game. यदि वैन डी बीक स्टार्ट करते हैं दोस्तों, बहुत ही ब्रिलियंट यंगस्टर हैं, काफ़ी पोटेंशियल रखते हैं, आपकी टीम्स में आप इसको ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। मिडफील्ड में, डिफेंसिव मिडफील्ड में पॉगबा मटिच होंगे। McTominay was the star of the game against Leeds, but बेचारे को ग्रोइन इंजरी हो गई और इस पर्टिकुलर गेम में वो अवेलेबल नहीं होंगे। We wish him really well कि फटाफट वो फिट हो जाएं और यूनाइटेड की जो प्रीमियर लीग कैंपेन है उसमें फिर से आके तहलका मचा दे। बात करते हैं आप कुछ की प्लेयर्स की, तो from Everton side if you see Calvert Lewin top striker हैं, ग्यारह गोल मार चुका है दोस्तों, बहुत ही उम्दा फॉर्म में है, must have pick for this particular game. James Rodriguez is not available, तीन गोल तीन असिस्ट है उसके। Richarlison is again an important player, two goals three assist है इसके। डिफेंस की बात करें तो माइकल कीन एंड येरी मीना दोनों के दो दो गोल्स हैं, काफ़ी अच्छे हैं। येरी मीना स्पेशली सेट पीसेस पे बहुत ही डेंजरस प्लेयर दिखाई देते हैं। सिगुर्डसन पेनल्टीज पर होंगे, आज की गेम में शुरू जरूर करेंगे, 1 गोल 2 असिस्ट हैं इनके। डीनिया इंजर्ड हैं, इनके 4 असिस्ट थे। इवोबीज गॉट 2 असिस्ट, कोलमैन्स गॉट 1 असिस्ट। तो ये मोटा मोटा एवर्टन के की प्लेयर्स हो जाएंगे। यूनाइटेड की बात करें तो Bruno Fernandes is their talisman and single handedly दोस्तों, ओले सोल्शायर की अगर नौकरी किसने बचाई है तो उसका नाम है ब्रूनो फर्नांडिस। पिछले जनवरी में आए थे, तब से तबाही मचाए हुए हैं ये। Touch wood, he is doing really well, we really hope कि ये अच्छे से परफॉर्म करता रहे और यूनाइटेड के लिए कंट्रीब्यूट करता रहे। 9 गोल्स 5 असिस्ट हैं इसके, Rashford got 5 goal 4 assist. ये दोनों बहुत ही क्रिटिकल होंगे आज के पर्टिकुलर गेम के लिए। If Ole does start them, पलड़ा थोड़ा यूनाइटेड के फेवर में भारी हो सकता है, otherwise it should be Everton all the way. Cavani will start in this game, 3 goal 1 assist हैं, काफी तगड़े स्ट्राइकर हैं, पीएसजी के हैं, इंटरनेशनल लेवल पे भी काफी अच्छा कर चुके हैं। McTominay will not be available, Martial again is a doubt for this particular game. इसके अलावा अगर आप देखोगे तो Pogba is slowly and steadily finding his feet, अच्छा तालमेल दिख रहा है। If he continues to perform at the highest level, I am sure he will have a very very bright future with United. Otherwise also wherever he goes he will be a very very big player and an important player. उम्मीद रहेगी अगर यूनाइटेड में ये अच्छा कर पाए तो फैंस और सभी के लिए, specially for football, this will be really really great. तो दोस्तों ये हो गए हमारे की picks, captain vice captaincy picks भी इसमें कवर हो गए हैं। बात करते हैं सजेस्टेड Dream11 team की। हमने अपफ्रंट रिचार्लिसन, कैल्वर्ट लुइन और रैशफोर्ड इन तीनों को पिक किया हुआ है। All three are good captaincy vice captaincy options for your teams and should really be the game changers in this encounter. Midfield की बात करें तो सिगुर्डसन, फर्नांडिस, माटा और पॉगबा इन चार को पिक किया है। जैसे मैं आपको बता रहा था, our expectation is that Bruno and Mata will start in this game. Majority news ये आ रही है कि पॉसिबल हो सकता है कि ये दोनों बेंच होंगे और इनकी जगह पे Van de Beek and Greenwood start करेंगे। तो इसीलिए काफी क्रिटिकल होगा कि आप हमारा TELEGRAM Channel Join कर ले, बिकॉज वहां पे लाइनअप आने के बाद और डेडलाइन से 15 मिनट पहले आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी of our final team, who we are backing and who we are finally going ahead with. Sigurdsson penalties पे होंगे जैसे मैं आपको बताया था, तो that's why hence we consider him to be a good captaincy vice captaincy option, because United के डिफेंस की तारीफें करना अगर शुरू कर दिया जाए तो ये वीडियो 1 घंटा 2 घंटा भी चल सकता है। पेनल्टी सॉफ्ट कंसीड हो सकती है, तो इसीलिए सामने वाली टीम का पेनल्टी टेकर रखना will not be a risky move. Defence की बात करें तो हेंडरसन एंड टेलिस इन दोनों प्लेयर्स को हमने पिक किया हुआ है from United, whereas Godfrey and Holgate will find the feet in our team from Everton. याद रहे दोस्तों, ये हमारी सैंपल टीम है, आपको केवल एक रेफरेंस देने के लिए है, प्लीज इसको कॉपी मत कीजिएगा, आपकी पढ़ाई में इसको यूज कीजिएगा। याद रहे फाइनेंशियल रिस्क काफी इन्वॉल्व होता है फैंटेसी स्पोर्ट्स में, तो प्लीज प्ले रिस्पॉन्सिबली, ध्यान से खेलिएगा, जितना रिस्क एपेटाइट हो उतना ही कंसिडर कीजिएगा। भूलना नहीं हमारी TELEGRAM Channel Join करना, वहां पे आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी, not just for this game but ऐसी कई सारी गेम्स होती हैं जिसका हम वीडियो प्रीव्यू नहीं कर पाते हैं, उनकी भी आपको final team along with captaincy vice captaincy picks वहीं पे मिल जाएगी। यदि आपको ये वीडियो पसंद आएगा दोस्तों तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जल्द मिलेंगे आपसे कई और क्रिकेट, फुटबॉल और बास्केटबॉल गेम्स की Analysis के साथ। धन्यवाद।